हम यहाँ पर 500 ग्राम बाजरा लेंगे और इसको हिमाम में डाल देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर आधा गिलास पानी लेंगे और इसे अच्छे से गीला कर लेंगे। अब इसी तरह हमें 10 से 15 मिनट अच्छे से इसे कूट लेना है। तो देखिए हमारा बाजरा अच्छे से कूट चुका है। अब यहाँ पर हम फैले मुँह का एक बर्तन लेंगे और उसमें बाजरे को डालकर अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो देखिए हमारा बाजरा साफ़ हो चुका है। फिर से हम हिमाम में उसी बाजरे को डालेंगे और 10 से 15 मिनट और कूटेंगे तो हमारी खिचड़ी कूट चुकी है। उसके बाद हम यहाँ एक कटोरी तिल लेंगे और उसको भी हिमाम में कूट लेंगे। तो देखिए हमने खिचड़ी को भी कूट लिया है और तिल्ली को भी कूट लिया है। अब यहाँ पर हम थोड़े से चावल लेंगे और चावले की दाल लेंगे और चावल और चावले की दाल को हम धो लेंगे और गर्म पानी में डाल देंगे। उसके बाद गर्म पानी में ही हमें खिचड़ी को डालना है और चलाते रहना है और तिल्ली को भी हम डाल देंगे और स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। और यह 10 से 15 मिनट तक देखिए हम इसे चलाते रहना है तो ये 10 से 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है।